हेलो, नमस्कार, स्वागत है आपका वानखेड़े रिविजिटिंग क्लासिक्स में। इस शो में मैं किसी ऐसी पुरानी फिल्म की बात करता हूं जो नोटवर्दी हो, जो आपको प्रभावित करने में सक्षम रही हो और जो रिलेवेंट हो। कुछ फिल्में होती ही टाइमलेस है, हर देश में हर भाषा में कुछ ऐसी फिल्में होती हैं जो समय के साथ ग्रो होती हैं, जिन्हें हम बाद में या तो क्लासिक्स कहते हैं या कल्ट क्लासिक्स कहते हैं। ऐसी एक फिल्म है shakti, जो हिंदी क्राइम ड्रामा फिल्म है और ये रिलीज़ हुई थी 1982 में। फिल्म के डायरेक्टर थे रमेश सिप्पी और एक्टर्स में थे dilip kumar, amitabh bachchan, राखी, स्मिता पाटिल और अमरीश पुरी और इसे प्रोड्यूस किया था मुशीर रियाज ने। और इस फिल्म का प्लॉट बेस्ड था 1974 की तमिल फिल्म थंगा पथक्कम पर। रमेश सिप्पी की पांचवी फिल्म थी एज ए डायरेक्टर अंदाज, सीता और गीता, शोले और शान के बाद, और नेचुरली इस फिल्म से भी दर्शकों को काफ़ी उम्मीदें थी। बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म मॉडरेट थी, लेकिन क्रिटिकली इस फिल्म को काफ़ी सराहा गया था और इसने उस साल के चार फिल्म फेयर अवार्ड जीते थे, best film, best screenplay, best sound editing और बेस्ट एक्टर dilip kumar. यह dilip kumar साहब का बेस्ट एक्टर कैटेगरी में आठवां फिल्म फेयर अवार्ड था। कहानी एक अपराइट और ऑनेस्ट पुलिस ऑफिसर की है जिसके बेटे को उसके बचपन में एक गैंगस्टर अगवा कर लेता है और बदले में क्रिमिनल को जेल से रिहा करने की मांग करता है। पुलिस ऑफिसर मना कर देता है, बच्चा गैंगस्टर्स की चंगुल से भाग निकलने में सफल हो जाता है, लेकिन वो अपने पिता के प्रति एक रोष को पालने लगता है। वक्त के साथ साथ बच्चा गैंगस्टर्स को ज्वाइन कर लेता है और पिता अपने आदर्शों और उसूलों के बावजूद उस बच्चे में पन पे अपने गुस्से को दूर नहीं कर पाते। बाप बेटे की इस रंजिश का फायदा क्रिमिनल्स लेते हैं और इस घमासान में माँ की मौत हो जाती है और बेटा भी बाप के हाथों मारा जाता है। दो घंटे सैंतालीस मिनट की यह फिल्म इतनी कसी हुई है अपने screenplay, डायलॉग्स, डायरेक्शन और परफॉर्मेंसेस से कि इसका प्रभाव कई सालों तक आप महसूस कर सकते हैं। amitabh bachchan और dilip kumar पहली बार एक साथ काम कर रहे थे इस फिल्म में और दोनों ने अपनी प्रतिभा की नई ऊंचाइयां हासिल की है। जहां दिलीप साहब ने बड़ा ही स्टडीड और मेथोडिकल तरीके से पुलिस कमिश्नर साधा है, वहीं अमित जी ने भी बड़ी ही बेबाकी और आत्मविश्वास से बाप से नाराज बेटे के किरदार को अंजाम दिया है। राखी की मां की भूमिका और स्मिता पाटिल का अमित जी के लव इंटरेस्ट का रोल संक्षिप्त होने के बावजूद screenplay के लिखान के कारण काफ़ी असरदार लगता है। अमरीश पुरी और कुलभूषण खरबंदा ने रूटीनली अच्छा काम किया है। कहानी के सही मायने में हीरो है सलीम जावेद, जिनके screenplay में गजब की परिपक्वता और पैनापन है। यह फिल्म क्राइम ड्रामा के साथ साथ माँ बाप और बेटे के रिश्तों का खूबसूरत लेखा जोखा है, जो स्मिता पाटिल के किरदार के आने के बाद बड़ा ही इंद्रधनुष नुमा रंगीन हो जाता है।
संवादों में एक अलग ही रवानगी है जो कलाकारों की अभिव्यक्ति से आपके दिलों को चीर कर निकलती है। इस देश में काम ढूंढना भी एक काम है और मैं कॉफ़ी काफ़ी अच्छी बना लेती हूँ, जैसे संवाद आपकी यादों में हमेशा के लिए बस जाते हैं। shakti के अलावा अमिताभ बच्चन उस साल और दो फिल्मों के लिए फिल्म फेयर अवार्ड्स में बेस्ट एक्टर कैटेगरी में नॉमिनेटेड थे, बेमिसाल और नमक हलाल के लिए। ऋषि कपूर थे नॉमिनेटेड प्रेम रोग के लिए, नसीरुद्दीन शाह थे बाजार के लिए और संजीव कुमार थे अंगूर के लिए। लेकिन इस लिस्ट में दिलीप साहब के होने के कारण उस साल बेस्ट एक्टर के सही हकदार वही थे, क्योंकि उन्होंने बता दिया था कि मेथड एक्टिंग क्या होती है और एक कैरेक्टर रोल में कितनी ऊंचाई हासिल की जा सकती है। यह फिल्म इसलिए रिलेवेंट है क्योंकि हिंदी सिनेमा के दो दिग्गज कलाकारों की जुगलबंदी है इसमें। अमिताभ बच्चन का सबड्यूड और कंट्रोल्ड एंग्री यंग मैन है, आर डी बर्मन का मेलोडियस म्यूजिक है और सलीम जावेद का गजब का लिखान है। ऐसा कॉम्बिनेशन बहुत ही रेयर होता है और सही मायने में फैमिली एंटरटेनमेंट इसे कहते हैं। इस वक्त Amazon Prime पर स्ट्रीम हो रही है, टाइमलेस है ये classic, just go for it.